नमस्कार, Sanatana Vichaar में आपका स्वागत है। आज जिस पुस्तक पर हम चर्चा कर रहे हैं वह गीता प्रेस द्वारा प्रकाशित कल्याण पत्रिका का वर्ष 2024 के जनवरी का विशेषांक है, संक्षिप्त आनन्द रामायण अंक। जिन्हें नहीं पता उनकी जानकारी के लिए बता दूं, गीता प्रेस की एक मासिक पत्रिका आती है कल्याण नाम से। जनवरी से दिसंबर तक इसका एनुअल सीरीज़ माना जाता है और जनवरी महीने की का जो एडिशन होता है वो विशेष अंक होता है, स्पेशल एडिशन होता है, जो कि इस तरह का दिखता है, हर बार एक नया कुछ रहता है। और बाकी के 11 महीनों में सामान्य अंक आता है। जैसे ये आप पिछले साल दिसंबर का देख सकते हैं, ये कल्याण का 98th year है तो यहाँ वर्ष 98 लिखा हुआ है, संख्या 1 जनवरी का एडिशन है। ये पिछले साल दिसंबर का सामान्य अंक है तो वर्ष 97 संख्या 12 है। मूल्य तीन सौ रुपये है। अगर सामान्य डाक से आप प्राप्त करना चाहें, जब भी आप कल्याण का विशेष अंक खरीदते हैं तो इसके साथ साथ अपने आप जो सामान्य अंक है वो 11 महीने आपके घर पे आएंगे। तीन सौ रुपये में सामान्य डाक से आएंगे, पाँच सौ रुपये देने पे रजिस्टर्ड पोस्ट से आएंगे। सामान्य डाक से मैंने कभी नहीं लिया है, रजिस्टर्ड पोस्ट से ही लिया है। उसमें सामान्य अंक के भी कहीं इधर उधर मिसप्लेस होने के चांसेस नहीं रहते हैं। अभी आप कल्याण का सब्सक्रिप्शन गीता प्रेस की वेबसाइट पर भी जाके ले सकते हैं और गीता प्रेस के जो बुक स्टोर्स होते हैं वहाँ से भी फॉर्म भर के ले सकते हैं। बाद में फिर आ, कुछ महीनों बाद ये आम तौर पे आ, फिर उपलब्ध नहीं होता है। अगर बीच के साल में भी लेते हैं और उस समय तक उपलब्ध रहता है तो पहले के सारे अंक जो हैं वो दिए जाते हैं, फिर बाद के अंक हर महीने दिए जाते हैं। और कई सारे जो अभी हम पुराण देख रहे हैं और ग्रंथ देख रहे हैं गीता प्रेस के, वो इसी प्रकार से पहली बार कल्याण के ही अंक के रूप में प्रकाशित हुए थे, जैसे अभी संक्षिप्त आनन्द रामायण अंक प्रकाशित हुआ है। और बाद में डिमांड के अनुसार गीता प्रेस ने उनको या तो पुस्तक के रूप में प्रकाशित करना शुरू कर दिया या फिर कल्याण उनको री रीप्रिंट करना स्टार्ट किया, और या फिर उसको और थोड़ा सा उसमें मूल वगैरह भी ऐड करके संपूर्ण पुराण के रूप में या किसी और ग्रंथ के रूप में जो भी ग्रंथ रहा हो वैसा प्रकाशित करती है। तो हो सकता है अभी संक्षिप्त आनन्द रामायण अंक आया है तो कुछ वर्षों में इसका मतलब गीता प्रेस से आनन्द रामायण की पुस्तक भी आ जाएगी। यहाँ बैक कवर पे मंगलप्रद श्री राम सुप्रभात स्तोत्र दिया गया है मूल, और नीचे हिंदी में अनुवाद दिया गया है। ये आनन्द रामायण के ही विलास कांड से है। ये पत्रिका है तो यहाँ पत्रिका का रजिस्ट्रेशन इत्यादि का डिटेल दिया गया है। यहाँ एक रंगीन चित्र है। संस्थापक ब्रह्मलीन परम श्रद्धेय श्री जयदयाल जी गोयंदका, आदि संपादक नित्य लीलालीन भाई जी श्री हनुमान प्रसाद जी पोद्दार, और अभी संपादक हैं कल्याण पत्रिका के श्री प्रेम प्रकाश लक्कड़ जी, और सह संपादक हैं श्री कृष्ण कुमार खेमका जी। ये कुछ रंगीन चित्र दिए गए हैं कलर्ड पॉलिश्ड पेजेस पे। सरयू तट पे श्री राम आदि चारों भाई, जनकपुर के राजपथ पर श्री राम लक्ष्मण, जनक सभा में धनुष धनुष भंग, चारों भाइयों का विवाह, श्री राम का वनगमन, श्री हनुमान जी का लंका के लिए प्रस्थान, श्री राम का रावण के साथ घोर संग्राम, श्री सीता जी की गोद में लवकुश, माता भूदेवी की गोद में सीता जी, श्री राम के अश्वमेध यज्ञ में श्यामकर्ण नामक यज्ञीय अश्व का पूजन, यज्ञ वेदी पर श्री सीता सीता जी की स्वर्ण प्रतिमा। उसके बाद ये एक भी चित्र दिया गया है, राम राज्य की शासकीय मुद्रा, राजा राम, ये देख सकते हैं सफ़ेद में यहाँ राजा राम लिख के आ रहा है और ये येलो पीले रंग का बॉर्डर होता है। आनंद रामायण के अंतर्गत ही एक अध्याय है जिसमें यह मुद्रा किस प्रकार बनाई जाती थी उसकी जानकारी दी गई है और उसी के आधार पर यहाँ पे ये बनाया गया है। यह राम मुद्रा महाराजा धीराज श्री राम के शासन का राजकीय चिन्ह है। इसमें श्वेत अक्षरों में अंकित राजा राम का शब्द स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। आनंद रामायण के राज्य कांड में इसकी निर्माण विधि तथा इसके आराधनीय स्वरूप का भी वर्णन प्राप्त होता है। और फिर वही राज्यकांड से श्लोक उद्धृत किया गया है। श्री राम के शासनकाल में कोई भी शस्त्रधारी व्यक्ति इस राम मुद्रा से अंकित पत्र को लिए बिना कभी भी अयोध्या राज में प्रवेश नहीं पा सकता था और बिना इस मुद्रा के दिखाए किसी भी राज्य से बाहर बाहर निकलना संभव ना था। यहाँ तक कि श्री राम के अधीनस्थ नरेश भी राम मुद्रा को लेकर संपूर्ण पृथ्वी में कहीं भी बिना रोक टोक के आ जा सकते थे। फिर यहाँ एक श्री राम दरबार की झांकी, जो श्री राम दरबार की झांकी का जो इस तरह का हमें चित्र मिलता है नवायतन या पंचायतन के साथ, वह भी चित्र जो हर जगह आपको उपलब्ध होता है वो आनंद रामायण में ही उसका भी वर्णन किया गया है कि, कि कौन कहाँ पे बैठता है और उसके हिसाब से ही यह चित्र बनाया जाता है आज हर जगह। भगवान श्री राम की वंदना ये भी आनंद रामायण के सारकांड से लेकर के दिया गया है। कल्याण के सदस्यों के लिए कुछ जानकारी यहाँ दी गई है। पुनर्मुद्रित, जैसा मैंने बताया, कुछ विशेषांक जो बहुत पॉपुलर हो जाते हैं उनका पुनः मुद्रण होता है। आप देख सकते हैं यहाँ उपनिषद अंक से लेकर के बहुत सारे कल्याण के विशेषांक ही हैं जो अंक के नाम से ही मिल रहे हैं। उसके अलावा संक्षिप्त योग वशिष्ठ से लेकर के आपको संक्षिप्त शिव पुराण, संक्षिप्त ब्रह्मवैवर्त पुराण, संक्षिप्त श्रीमद् देवी भागवत, मत्स्य महापुराण सा अनुवाद, वामन पुराण, इनमें से कई ग्रंथ हमने देखे भी हैं। अग्नि पुराण मूल संस्कृत का केवल हिंदी का हिंदी अनुवाद, संक्षिप्त श्री वराह पुराण, सूर्यांक, गो सेवा अंक इत्यादि बहुत सारे अंक यहाँ पे। ये संक्षिप्त श्री आनंद रामायण अंक की विषय सूची है। इसके पहले कल्याण के जो विशेष अंक का नम्र निवेदन होता है प्रकाशक द्वारा, वो अंत में दिया रहता है, तो उसका कुछ अंश मैं आपको पढ़ के सुना दूँ ताकि आपको ग्रंथ के बारे में बैकग्राउंड मिल जाए। नम्र निवेदन एवं क्षमा प्रार्थना, पृष्ठ संख्या चार सौ संतानवे पे है। कुल चार सौ अंठानवे पृष्ठ हैं यहाँ पे, और उसके बाद कुछ आ, पुस्तकों की सूची दी गई है गीता प्रेस की पाँच छः पृष्ठों में। हाँ, आज हमें वाल्मीकि रामायण के अतिरिक्त देवभाषा संस्कृत में भी अनेकानेक रामायण ग्रंथ प्राप्त होते हैं, जिनमें अध्यात्म रामायण, पद्म पुराणोक्त, रामाश्वमेध, आनंद रामायण इत्यादि प्रमुख है।
इस इनमें भी आनंद रामायण कुछ विलक्षणता की कुछ विलक्षणता है। इसमें सबसे बड़ी विशेषता यह है कि अन्य रामायणों में जहाँ भगवान श्री राम के आविर्भाव से लेकर उनके राज्यारोहण तक की लीला कथाओं की प्रायः गुणगान हुआ है, वहीं इस रामायण में इस पूरी कथा को सार कांड नाम नामक एक कांड में समाहित कर अवशिष्ट आठ कांडों में भगवान की अन्य नवीन लीला कथाओं का तथा उनकी दिव्य गुना गुनावली का बड़े ही सुंदर तथा रोचक ढंग से वर्णन हुआ है। इसकी कथाएं अत्यंत नवीन, मन को आह्लादित करने वाली तथा भक्ति को बढ़ाने वाली हैं। इसमें भगवान श्री राम की ऐसी ऐसी आह्लादक कथाएं हैं जिनका कहीं अन्यत्र वर्णन नहीं मिलता। इनमें महर्षि वेद व्यास का भगवान श्री राम के पास आना, उनकी एक पत्नी व्रत की प्रशंसा करना तथा उनके भावी कृष्णावतार का कथन, लव कुश के जन्म के समय श्री राम के विमान से महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में सीता जी के पास जाना, भगवान श्री राम द्वारा भारतवर्ष के सभी तीर्थों की यात्रा, अनेकानेक अश्वमेध यज्ञों का संपादन, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न तथा लव कुश आदि की वंश परंपरा का वर्णन, भगवान श्री राम की दिग्विजय गाथा, अनूठा भूगोल वर्णन आदि इस ग्रंथ की अनमोल निधियां हैं। भगवान की विविध स्तुतियां, मंत्र अनुष्ठान, अनेक प्रकार के लांग राम लिंगतो भद्रों की रचना, राम अष्टोत्तर शतनाम, राम सहस्त्रनाम, राम स्वराज, राम कवच, लक्ष्मण कवच, सीता कवच, शत्रुघ्न कवच, भरत कवच, हनुमत कवच तथा राम नाम की महिमा इसके विशेष रूप से प्रतिपादित है। घर घर पढ़ा जाने वाला श्री राम रक्षा स्तोत्र इसी ग्रंथ में आया है। श्री राम जय राम जय जय राम इस महामंत्र को बताने वाला श्लोक इसी ग्रंथ में कई बार आवृत हुआ है। आनंद रामायण में राजाधिराज प्रभु श्री राम जी की ग्यारह हजार वर्षों की राज्यकाल की अनुपम लीलाओं का चित्रण करते हुए राजनीति, धर्मनीति, लोकनीति, कूटनीति तथा साम, दान, दंड भेद आदि से संबद्ध अनेक महत्वपूर्ण प्रसंग यत्र तत्र अनमोल रत्नों की भांति जिस प्रकार सुशोभित है वह अन्यत्र दुर्लभ है। आनंद अब ये तो है जो टॉपिक्स इसमें कवर किए गए हैं। और पढ़ते समय भी मुझे बीच में आभास हुआ था कि कई सारे जैसे पुराणों की शैली में जो है श्री राम कथा के ही अंतर्गत जैसे भूगोल का वर्णन हो गया, नीति शास्त्र का वर्णन हो गया, पूजा पद्धति का वर्णन हो गया, वह केंद्र में प्रभु श्री राम ही है, लेकिन बहुत सारे उस तरह के विषयों का इसमें वर्णन आया है। और इसमें कुल नौ कांड हैं। संपूर्ण आनंद रामायण नौ कांडों में विभक्त है, जिनके नाम इस प्रकार हैं: सार कांड, यात्रा कांड, याग कांड, विलास कांड, जन्म कांड, विवाह कांड, राज्य कांड, मनोहर कांड तथा पूर्ण कांड। तो इसमें जो आज के समय में श्री वाल्मीकि रामायण हमारे समक्ष उपलब्ध है करीब चौबीस हज़ार श्लोकों में, उस ग्रंथ का सार जो है समस्त सार कांड में आ जाता है और सार कांड वहाँ पर समाप्त हो जाता है। और उसके आगे की जो कथा है, जैसा कि नाम से विदित है, यात्रा कांड में प्रभु श्री राम की जो विभिन्न तीर्थ यात्राएं हैं संपूर्ण भारतवर्ष में, उनका वर्णन है। याग कांड में जो उन्होंने अश्वमेध यज्ञों को किया था उसका वर्णन है। फिर विलास कांड में उनकी लीलाओं का वर्णन है। जन्म कांड में आ, आ, उनके पुत्रों का और लक्ष्मण जी, भरत जी, शत्रुघ्न जी के पुत्रों का वर्णन है। विवाह कांड में उन सभी के पुत्रों के विवाहों का वर्णन है। राज्य कांड में उन्होंने जो उपदेश दिए और जो ज्ञान दिया और बाकी जो राज्य संचालन के समय कुछ घटनाएं हुई उनके आख्यानों का वर्णन है। मनोहर कांड में मुख्य रूप से ऐसे तो स्तोत्र स्तुतियाँ अन्य जगह भी हैं, बहुत सारे स्तोत्र और स्तुतियाँ हैं जैसा कि हमने पहले भी देखा और अभी भूमिका में नम्र निवेदन में, और बहुत सारे पूजा पाठ किस प्रकार से किया जाए, व्रत त्योहार, उनका बहुत विस्तार से वर्णन है। और पूर्ण कांड में ग्रंथ समाप्त हो जाता है, जिसमें प्रभु श्री राम की वैकुंठ धाम को की यात्रा, उनका लीला जो है यहाँ पर समाप्त करके वैकुंठ धाम जाने के बारे में इसमें कथा दी गई है। कांडों के अंतर्गत सर्ग है, सर्गों के अंतर्गत श्लोक है। पूरे आनंद रामायण में 109 सर्ग और लगभग 12,000 श्लोक हैं। तो ये थी जानकारी। अब दूसरा, ये जो ग्रंथ है इसमें आनंद रामायण दिया गया है, केवल हिंदी अनुवाद है, मूल संस्कृत नहीं दिया गया है। कहीं कहीं पर स्तोत्रों का या मंत्रों का तो दिया ही गया है, मूल संस्कृत दिया गया है। आ, कहीं केवल मूल संस्कृत दिया गया है, कहीं केवल अनुवाद दिया गया है, कहीं कहीं मूल संस्कृत और अनुवाद दोनों दे दिया गया है। परिशिष्ट के रूप में कुछ स्तोत्र जो हैं उनका मूल संस्कृत पाँच सात स्रोतों का दे दिया गया है। अब ये संक्षिप्त क्यों है उसकी जानकारी भी हमें यहाँ से मिलती है कि संक्षिप्त क्यों कहा जा रहा है इसको। आनंद रामायण में काव्य सौंदर्य की दृष्टि से कुछ श्रृंगारिक अंश और ऐसी बातें भी हैं जो सामान्य जनों को भ्रम में डाल सकती हैं, अतः इन गूढ़ अंशों को हटाकर इसे संक्षिप्त किया गया है। शेष अधिकांश प्रसंगों को यथावत रखा गया है। तो ये बहुत ही अच्छा नम्र निवेदन में एक कवरेज और इंट्रोडक्शन मिल जाता है आनंद रामायण का। ये जो संपादक हैं अभी कल्याण के श्री प्रेम प्रकाश लक्कड़ जी, उनके द्वारा यह नम्र निवेदन लिखा गया है। अब यहाँ आ जाते हैं, भगवान श्री राम की वंदना हम देख चुके हैं। फिर विशेष अंक इसमें विषय सूची में मंगलाचरण है, मंगलवाचन श्री आनंद रामायण का महात्म्य है। ये सभी चीज़ें जो हैं श्री आनंद रामायण से ही लेकर के यहाँ डाली गई हैं, किसी दूसरे ग्रंथ से नहीं। एक श्लोकी आनंद रामायण है। आनंद रामायण का प्रतिपाद्य विषय क्या है, आनंद रामायण के पाठ का फल क्या है, आनंद रामायण मीमांसा। आनंद रामायण मीमांसा जो है श्री करपात्री महाराज की पुस्तक ग्रंथ आता है रामायण रामायण मीमांसा, उसी से उद्धृत करके लिया गया है। उस ग्रंथ को भी हम जल्दी ही उस पर चर्चा करेंगे। श्री आनंद रामायण सूक्ति सुधा, विभिन्न सूक्तियों को लेकर दिया गया है, मूल और उनका हिंदी में अनुवाद। भगवान श्री सीताराम जी की आरती फिर दी गई है और उसके बाद ग्रंथ प्रारंभ हो रहा है। प्रथम सार कांड है, उसके बाद यात्रा कांड, फिर याग कांड, फिर विलास कांड, जन्म कांड, विवाह कांड। राज्य कांड जो है उसमें दो भागों में है, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। मनोहर कांड है, फिर पूर्ण कांड है। स्तवन सुधा जो परिशिष्ट में अंत में कुछ मूल आपको ये दिए गए हैं, स्तोत्र और स्तुतियाँ दी गई हैं, उसमें उन्हीं का यहाँ पर विषय सूची में जानकारी दी गई है, वो अभी हम देखेंगे जब वहाँ पहुँचेंगे। चित्र सूची, रंगीन रंगीन चित्र जो हम ऑलरेडी देख चुके हैं, और साजे सादे चित्र अंदर कुछ और चित्र दिए गए हैं।
आनन्द रामायण के सार कांड की दिव्य झांकियाँ एक और दो, ये एक साथ ही सारी दी गई हैं दो पृष्ठों पे, और जन्मकांड की कुछ दिव्य झांकियाँ उसके बाद पृष्ठ संख्या दो सौ सत्रह पे। मंगलवाचन आनन्द रामायण के सार कांड और विवाह कांड से लेकर दिया गया है। मूल और नीचे हिंदी अनुवाद बहुत बड़े फॉन्ट में यहाँ दिया गया है। आ, ये भी आनन्द रामायण से दिया गया है और ये बहुत ही प्रसिद्ध आनन्द रामायण का सर्वे अपि सुखिनः सन्तु सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख दुखापनु दुखाप्नुयात। सभी लोग सुखी होएं, सभी लोग सभी प्रकार के रोगों से दूर रहें, सभी लोग मंगलमय दिन देखें, कोई भी किसी भी प्रकार से दुखी ना हो। श्री आनन्द रामायण का महात्म्य, यह भी आनन्द रामायण के पूर्ण कांड से लेकर दिया गया है। एक श्लोकी आनन्द रामायण सार कांड से आनन्द रामायण का प्रतिपाद्य विषय। भगवान श्री राम ने दशानन रावण का वध करने के अनंतर मुनि कंबोधर के वचनों का आदर करने के लिए तीर्थ यात्रा संपन्न की और अनेक प्रकार के अस्त्र यज्ञों को संपन्न किया। तदनंतर विविध प्रकार के सुखों का भोग किया। पाताल लोक को जाती हुई देवी सीता को वापस लिया। तदनंतर कुश आदि पुत्रों का विवाह करके वधुओं को प्राप्त किया और फिर पृथ्वी मंडल के समस्त राजाओं पर विजय प्राप्त की। तदनंतर अपनी समस्त प्रजा को विविध प्रकार के उपदेश प्रदान किए और फिर हस्तिनापुर के समीप उन्होंने गंगा जी के तट पर अपने धाम को प्रस्थान किया। तो यह संपूर्ण आनन्द रामायण का एक तरह से सार कह सकते हैं। आनन्द रामायण के पाठ का फल आनन्द रामायण मीमांसा ब्रह्मलीन धर्म सम्राट स्वामी करपत्री जी महाराज की रामायण मीमांसा ग्रंथ से लिया गया है। और आनन्द रामायण में भी लिखा गया है, यहाँ इस लेख में भी लिखा गया है, शतकोटि प्रविस्तर रामायण प्रमाण सिद्ध होने पर भी कि वाल्मीकि रामायण जो है वो ओरिजिनली शतकोटि प्रविस्तर था, यानी कि उसमें सौ करोड़ श्लोकों वाला था और फिर उन्हीं का विभाजन करके पृथ्वी पर पाताल लोक में और स्वर्ग लोक में बांट दिया गया और फिर उन्हीं से विभाजन होते होते इस ग्रंथ के अनुसार मूल में वाल्मीकि रामायण है और अभी जो वाल्मीकि रामायण है वो उसी में का सार है, सारे पुराण भी उसी में से निकल के बने हैं और फिर सारे सारे जो रामायण हैं वो अलग अलग बने। और एक जगह ये भी लिखा गया है कि जो अलग अलग कल्पों में रामायण हुए थे उन सब का जो संकलन करके जो सारे रामायण हैं वो वाल्मीकि रामायण है और फिर उन्हीं में से ये अलग अलग तरह के फिर रामायण बने हैं। इसलिए उसमें थोड़ा सा बहुत जो पाठ का भेद है, जो कथाओं का अंतर है, वह कल्प अंतर के आधार पर वो सब स्वीकार्य है। जैसे यहाँ क्या है, फिर भी आ, इसी प्रकार षट कोटि प्रविस्तर रामायण आज उपलब्ध ना होने पर भी उसकी सारभूत चतुर्विंशत सहस्त्री संहिता वाल्मीकि रामायण विद्यमान है। प्रायः अधिकांश भारतीय एवं अभारतीय राम कथाओं का आधार वही है। फिर भी अध्यात्म रामायण, अद्भुत रामायण, आनंद रामायण, वशिष्ठ रामायण, वशिष्ठ रामायण योग वशिष्ठ महारामायण तथा पुराणों संहिताओं तथा विभिन्न रामायणों को जिनका वाल्मीकि रामायण से समन्वय नहीं हो सकता तथा जिनमें मौलिक भेद है, उन सब रामायणों को शतकोटि प्रविस्तर रामायण का ही अंश मानना उचित है।
फिर इन्होंने कुछ सार अपनी ओर से प्रस्तुत किया है। आनंद रामायण में कौन कौन से विशिष्ट विषय किन किन कांडों में जो है उन पर चर्चा की गई है। ऐसे दो पृष्ठों का ही है। सुक्ति सुधा, यहाँ मूल श्लोक और नीचे हिंदी में अनुवाद दिया गया है और ऊपर एक छोटी सी हेडिंग भी दी गई है कि सुक्ति सुधा जो है किस संदर्भ में है। समस्त दृश्य प्रपंच नारायण स्वरूप है, इस पर एक श्लोक है। सभी उपासकों को नारायण की प्राप्ति, श्री राम नाम का महात्म्य, माया को परास्त करने का उपाय, भगवान श्री राम की तीन प्रतिज्ञाएं, भगवान राम एवं कृष्ण में अभेद, भगवान शिव एवं भगवान राम में अभेद, श्री शिव पार्वती तथा श्री राम जानकी में अभेद, मतलब इन सब में कोई अंतर नहीं है। अयोध्यापुरी में मृत्यु से मोक्ष प्राप्ति, भगवान श्री सीताराम की आरती है और यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। ग्रंथ यहाँ से प्रारंभ हो रहा है। संक्षिप्त आनंद रामायण प्रथम कांड का पहला सर्ग है, जो विषय सूची में हमने देखा काफ़ी विस्तृत हेडिंग्स हैं हर चैप्टर की, तो ये वो ये वही वाली हेडिंग है कि क्या क्या इसमें आ रहे हैं। और फिर हिंदी में ही है मूल ग्रंथ, तो ये पुस्तक जो है वो हिंदी में है, मूल संस्कृत नहीं दिया गया है। यहाँ पे पहले ही पृष्ठ पे जानकारी दी गई है। श्री राम दरबार और श्री राम पंचायतन के जो चित्र उपलब्ध होते हैं वो प्रायः इसी श्लोक के विवरण के आधार पर बने हुए हैं। अत्यंत महत्व का होने से यह श्लोक आनंद रामायण में अनेक स्थलों पर प्राप्त होता है। ये वाला श्लोक है, यहाँ पर इसका मूल भी दिया गया है। तो संस्कृत में है ग्रंथ, फॉन्ट साइज अच्छा है, स्पेसिंग अच्छी है, पढ़ने में कोई किसी प्रकार का की समस्या नहीं होगी, प्रिंटिंग का भी कहीं कोई भी इशू नहीं है। कथा का इसमें भेद है, आ, कई जगहों पे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर भी भेद है। जैसे कि यहाँ एक भेद दिखता है, वाल्मीकि रामायण में शत्रुघ्न को भरत का नहीं अपितु लक्ष्मण का सहोदर कहा गया है। कल्पांतरीय सिद्धांत के अनुसार दोनों ही मत उचित है। इस ग्रंथ में शत्रुघ्न को भरत का सहोदर कहा गया है, जबकि वाल्मीकि रामायण में शत्रुघ्न को लक्ष्मण का सहोदर बताया गया है। तो कल्पांत कल्पांतरीय सिद्धांत के अनुसार दोनों ही मत उचित है। और विभिन्न कल्पों का यहाँ भी हमें अन्य कथाओं में भी उसकी जानकारी मिलती है। अब आनंद रामायण के अनुसार प्रभु श्री राम और सीता जी कई बार लंका गए थे। यहाँ पर आगे एक अध्याय में तो विस्तार से इस कथा का वर्णन आता है, यहाँ पर हल्का सा उल्लेख है। दूसरे द्वीप में रहने वाले सौ सिर वाले रा, रावण और जो कि पौंड्रक की सहायता के लिए लंका में आए थे, तो सौ सिर वाले रावण की वहाँ पे उसके संहार हेतु भी विभीषण की सहायता के लिए वो गए थे, तो उसका एक उसमें उल्लेख आता है। हाँ, यहाँ पर जो कल्प भेद की बात की गई है उससे संबंधित एक यह हनुमान जी जब सीता जी से अंगूठी लेके आ गए थे तो एक मुनि के आश्रम में रुके थोड़ी देर के लिए और पानी पीना चाहते थे, उसी संबंधित ये कथाएं हैं। यहाँ लिख रहे हैं, हाँ, उसी समय वहाँ एक बंदर आया तो हनुमान जी ने और उसने मुनि के समीप में रखे हुए एक कमंडलू में वह राम राम नाम अंकित अंगूठी डाल दी और फिर वह चला गया। उस समय मारुति वापस लौटे तो उन्होंने चूड़ामणि तथा ब्रह्मा जी द्वारा प्रदत्त पत्र को तो प्राप्त कर लिया, किंतु मुद्रिका वहाँ ना देखकर उन्होंने उसके विषय में मुनि से पूछा। तो हनुमान जी ये तीन चीज़ें, चूड़ामणि, ब्रह्मा जी द्वारा प्रदत्त पत्र और अंगूठी, ये तीनों चीज़ें रखी थी तो मुनि के पास और पानी पीने चले गए। फिर बंदर ने अंगूठी उठा के मुनि के कमंडलू में डाल दी। तो जब हनुमान जी वापस आए तो उन्हें वो अंगूठी नहीं दिखी। अब उसके आगे ये वार्तालाप होता है। किंतु मुद्रिका वहाँ न देखकर उन्होंने उसके विषय में मुनि से पूछा। मुनि ने अपने भौं के इशारे से कमंडलू की ओर संकेत किया। तब मौन होकर हनुमान जी ने कमंडलू में झांका तो वहाँ उन्हें राम नाम संकित हजारों अंगूठियाँ दिखाई दी। हनुमान जी आश्चर्यचकित रह गए और मुनि से बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, इतनी अंगूठियाँ कहाँ से आईं? बताएं और यह भी बताएं कि इसमें मेरी अंगूठी कौन सी है। तब वे मुनि उनसे बोले, जब जब पवन पुत्र हनुमान ने श्री राम की आज्ञा से लंका में जाकर सीता का पता लगाया और जो जो अंगूठियाँ मेरे सामने रखी हैं उन उनको बंदरों ने इस कमंडलू में डाल दिया गया, बं, बंदरों द्वारा इस कमंडलू में डाल दिया गया है। वे ही ये सब अंगूठियाँ हैं, इनमें तुम अपनी अंगूठी खोज लो। मुनि की इस प्रकार की बात सुनकर हनुमान जी का गर्व जाता रहा और वो मुनि से बोले कि कितने राम यहाँ आए हैं। मुनि ने कहा, कमंडलू में से अंगूठियाँ बाहर निकालकर गिनती कर लो। तब हनुमान जी कमंडलू में से अपनी अंजलि भर भर के अंगूठियाँ बाहर निकालने लगे, किंतु वे उनका अंत नहीं पा सके। उन्होंने पुनः उन अंगूठियों को कमंडलू में डाल दिया और मुनि को प्रणाम कर वे क्षण भर मन ही मन विचार करने लगे कि ओह, पहले भी मेरे जैसे सैकड़ों हनुमान लंका जाकर सीता की सुधि ले आए हैं, तो फिर मेरी क्या गिनती है। ऐसा मन में निश्चय करके हनुमान जी का गर्व जाता रहा। तो ये जो हनुमान जी का गर्व जाता रहा, इस प्रकार की दो और कथाएं, एक ये है और दो और है आनंद रामायण के ही अंतर्गत। यहाँ सारकांड की कुछ दिव्य झांकियाँ जो है, छोटे छोटे कई सारे चित्र दिए गए हैं। बालकों की मनोहर बाल क्रीड़ा, श्री राम द्वारा धनुष भंग, कैकई द्वारा श्री राम को वनवास, और फिर सर्ग की संख्या भी दी गई है कि किस सर्ग में, किस चैप्टर में ये कथा आई है। केवट का प्रभु को गंगा पार कराना, भिक्षु वेश में रावण का आगमन, सबरी द्वारा श्री राम का आतिथ्य, हनुमान द्वारा सुग्रीव का हित कार्य, सीता जी को राम मुद्रिका देना, सीता जी हाँ सीता जी को राम मुद्रिका देना, श्री राम द्वारा शरणागत विभीषण का अभिषेक, श्री राम का समुद्र पर कोप, रावण वध, सीता जी की अग्नि परीक्षा, पुष्पक विमान से सेतु दर्शन कराना, अयोध्या में आनंद, रावण आदि भाइयों को वरदान, बाली से पराजित रावण। यहाँ कई सारे तीर्थों का वर्णन आया है, विशेषकर रामेश्वर ज्योतिर्लिंग को लेकर के जो कथा है वो यहाँ पर बहुत ही विस्तार से दी गई है। यहाँ भी धनुषकोटि तीर्थ कोदंड पानी नामक मूर्ति प्रतिष्ठित है। यहाँ पर श्री राम की कोदंड पानी नामक मूर्ति प्रतिष्ठित है, उन उनका वर्णन है यहाँ पे।
अब यहाँ खुद ही आनन्द रामायण में लिखा हुआ है, मैंने तुम्हें इससे पहले जो सार कांड सुनाया वह भी वाल्मीकि रामायण का ही सार था। यहाँ याग कांड प्रारंभ हो गया है, अश्वमेध यज्ञ का यहाँ पे वर्णन है। तो उसी के संदर्भ में प्रकाशक ने यहाँ फुटनोट में श्रौत यज्ञों के संपादन में सामान्यतः चार ऋत्विजों की आवश्यकता होती है, तो वो जानकारी दिया, होता, अर्धवयु, उद्गाता और ब्रह्म। तो होता क्या कौन है? होत्र कर्म अर्थात यज्ञीय देवताओं का आह्वान हेतु नियुक्त ऋग ऋग ऋग्वेद का ज्ञाता, ये होता हुए यज्ञीय देवताओं के आवाहन हेतु। अर्धवयु हैं यज्ञीय कर्म कांड संपादन नियुक्त यजुर्वेद के ज्ञाता। उद्गाता है वैदिक स्तुति मंत्रों की पाठ हेतु नियुक्त सामवेद का ज्ञाता उद्गाता है। और ब्रह्म है यज्ञ निर्देश ऋत्विजों का निरीक्षण दोष परिहार एवं काम्य शांति आदि कर्म कर्म हेतु नियुक्त अथर्ववेद का ज्ञाता। अब यहाँ श्री रामदास द्वारा राम की महिमा का प्रतिपादन और कुंभोदर मुनि के द्वारा पठित श्री राम अष्टोत्तर शतनाम का वर्णन। तो अब यहाँ देखिए, जहाँ भी मंत्र और स्तुतियाँ आई हैं, जहाँ पे कवच इत्यादि भी हैं, जो अभी हमने नम्र निवेदन में देखा था कि यहाँ ग्रंथ में प्रभु श्री राम के हनुमान जी, भरत जी, लक्ष्मण जी, सीता जी, सभी के शत्रुघ्न जी, सभी के कवच इत्यादि दिए गए हैं। तो वहाँ मूल में ही विनियोग, हृदय हृदय आदि अंगन्यास इत्यादि सबका मूल दिया गया है और विधि भी बताई गई है। उसके अलावा यह इस स्रोत का मूल दिया गया है, हिंदी में अनुवाद इसका नहीं दिया गया है। कहीं कहीं स्रोत का केवल हिंदी दिया गया है, मूल संस्कृत नहीं दिया गया है। फिर स्रोत से उनकी स्तुति करनी चाहिए, तो यह स्रोत दिया गया है और इसका यहाँ नीचे ही यहाँ पर हिंदी में अनुवाद भी दिया गया है। तो कहीं अनुवाद दिया गया है, कहीं केवल मूल स्रोत दिया गया है, कहीं केवल अनुवाद दिया गया है और कहीं मूल स्रोत के साथ साथ अनुवाद दिया गया है। इसमें एक ये चीज़ दिखा कि जहाँ भी अब जैसे श्री राम स्तोराज है, विलास कांड यहाँ से प्रारंभ हो रहा है, उसके पहले सर्ग में ही है। यहाँ श्री राम का ध्यान तो मूल में दिया गया है, मगर इस नोट को पढ़ के मुझे ऐसा संदेह हुआ कि शायद इस बात के निर्णय में कि किसका अनुवाद देना है किसका नहीं देना, परिशिष्ट में तो मूल दिए ही गए हैं। जो जो स्रोत और स्तुतियाँ जो हैं वो अलग से ग्रंथ रूप में गीता प्रेस द्वारा प्रकाशित है, शायद उनका यहाँ पर मूल स्रोत कहीं नहीं दिया गया और कहीं अनुवाद नहीं दिया गया है। यह राम स्तोराज के बारे में जानकारी दी, दी गई है। भगवान शंकर द्वारा लगभग नब्बे श्लोकों में की गई है स्तुति, जो राम स्तोराज नाम से कही गई है, अत्यंत ही ललित, सुंदर एवं पठनीय है। इसके श्लोक अत्यंत सरल एवं कंठ करने योग्य हैं। भगवान शिव की श्री राम के प्रति अनन्य भक्ति का यह स्तव प्रदर्शक है। इसके प्रारंभ में श्री राम के ध्यान की झांकी अत्यंत मनोरम है। सनत कुमार संहिता में भी किंचित शब्दांतर से यह स्तवराज पठित है। वहाँ श्री नारद जी द्वारा यह स्तव प्रोक्त है। सनत कुमारोक्त यह राम स्तवराज गीता प्रेस से स्वतंत्र रूप से प्रकाशित है। तो इस प्रकार की स्तोत्र और स्तुतियों के संदर्भ में टिप्पणियाँ जो हैं ग्रंथ में, इस पुस्तक में अन्य स्थानों पर भी मिल जाएंगी। अब यहाँ भी जैसे स्तोत्र का ऊपर मूल दे दिया गया है तो यहाँ ऊपर अनुवाद केवल दिया गया है, तो यहाँ नीचे जो है आ, नहीं, यहाँ पे मूल स्त्रोत्र नहीं है। कहीं कहीं पर यह किया गया है कि आ, जो अनुवाद ऊपर दिया गया है उसका नीचे मूल भी दे दिया गया है, वो पता नहीं शायद महत्व के अनुसार दिया गया है। इस अध्याय में श्री राम का देह रामायण के रूप में सीता जी को ज्ञानोपदेश प्रदान करना और पुनः सीता द्वारा देह रामायण का विस्तृत वर्णन करना। तो यहाँ पर देह रामायण का ज्ञानोपदेश है, देह रामायण है यहाँ, और फिर सीता जी द्वारा वह बताया गया है। जैसे कुछ आपको संकेत दे दूँ कि किस प्रकार से है, कुछ अंश पढ़ के। आ, शुद्ध सत्स्वरूपी अंतःकरण ही उसका आत्मा पिता कहा गया है, उन्हें ही राजर्षि दशरथ समझना चाहिए जो श्रीमान और सत्य पराक्रम वाले हैं। उस आत्मा के अपने जो चार अवस्थाएं बतलाई गई हैं वही चार भाई राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न रूप से विद्वान है, विद, विद्यमान है। उन चार अवस्थाओं में तुरीया अवस्था सबसे श्रेष्ठ है। उस तुरीया अवस्था के रूप में दशरथ पुत्र आप श्री राम प्रतिष्ठित है। सुषुप्ति अवस्था लक्ष्मण है। तृतीय जो स्वप्न अवस्था है वो भरत रूप है और जागृत अवस्था रूप शत्रुघ्न है। हृदयाकाश नाम का जो स्थान है वही यहाँ अयोध्या नाम से कही गई है। मन के वेग को वेग का दूर होना जो आपने बतलाया है वह आपके द्वारा विश्वामित्र जी के यज्ञ में गमन करना है। मन की दु दुवृत्तियों का घात ही ताड़का का वध करना है। तो इस प्रकार से यहाँ ये आपने जिस देह रामायण नाम से ज्ञान का कथन किया, इस प्रकार से ना तो कभी किसी ने कहा है ना कोई आगे ही कहेगा। तो ये देह रामायण का वर्णन है इस सर्ग में। यहाँ भी भगवान शिव द्वारा राम रक्षा स्तोत्र का उपदेश, तो यहाँ राम रक्षा स्तोत्र जो है वह पूरा नहीं दिया गया है। यहाँ भी देखिए नीचे नोट दिया गया है, किंचित शब्दांतर से हिंदी अनुवाद के साथ गीता प्रेस से स्वतंत्र रूप से प्रकाशित है। पीछे परिशिष्ट में मूल स्रोत दिया गया है इसी पुस्तक में। यहाँ भी राम सहस्त्रनाम स्तोत्र का उल्लेख आ रहा है, लेकिन राम सहस्त्रनाम स्तोत्र यहाँ नहीं दिया गया है, परिशिष्ट में भी नहीं दिया गया है। हाँ, यही जो पहले मैं बता रहा था, चौथा सर्ग है ये राज्यकांड के पूर्वार्ध का। श्री राम द्वारा पौंड्रक तथा सतशिरा रावण का वध कर विभीषण को लंका का राज्य देना। कुंभकर्ण के पुत्र मुल्कासुर का आख्यान, मुल्कासुर के वध हेतु श्री राम का सीता को बुलाने के लिए गरुड़ तथा वायुपुत्र हनुमान जी को अयोध्या भेजना। तो उसका विस्तार से जो कथा है वो यहाँ आ रही है। यहाँ भी एक मन्यु सूक्त वैदिक सूक्त का उल्लेख आया है यहाँ अनुवाद में, तो बताया गया है नीचे कि वैदिक सूक्त संग्रह ग्रंथ में सानुवाद प्रकाशित किया गया है। वैदिक सूक्त संग्रह भी इस पर भी वीडियो उपलब्ध है चैनल पे, अगर आप स्रोत वाली प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ मिल जाएगा। अब ब्रह्मा जी द्वारा उन्होंने श्री राम और सीता को प्रणाम किया तथा वो श्री जानकी जी की स्तुति करने लगे। तो यहाँ जो स्तुति उन्होंने की है उसका मूल और हिंदी में अनुवाद दोनों दिया गया है। ये मूल संस्कृत है और फिर नीचे उसका हिंदी में अनुवाद है।
तो हर जगह अलग थोड़ा सा ट्रीटमेंट है स्तुति और स्तोत्रों का। श्री आ, ये राज्यकांड का ही पूर्वार्ध है, उसमें आठवां नौवां सर्ग एक साथ दिया गया है। हाँ, कहीं कहीं चैप्टर कंबाइन भी करके दिए गए हैं, जो अनुवाद दिया गया है। ज़्यादा से ज़्यादा दो चैप्टर कंबाइंड है, उससे अधिक चैप्टर कंबाइंड कहीं नहीं है। ज़्यादातर चैप्टर सिंगल एक एक चैप्टर ही दिए गए हैं, लेकिन कई स्थानों पे जैसे यहाँ आठवां और नौवां सर्ग जो है, आठवां और नौवां चैप्टर एक साथ है। इसमें महाराजा श्री राम की लोकालोक पर्वत पर्यंत सातों द्वीपों की विजय यात्रा है। तो है तो ये विजय यात्रा, मगर इसमें उसी विजय यात्रा के अंतर्गत जैसे पुराणों में हम भूगोल का विवरण देखते हैं, तो काफ़ी विस्तार से भूगोल का वर्णन यहाँ पर दिया गया है। यहाँ भी देवर्षि नारद जी द्वारा श्री राम की स्तुति करने लगे, तो स्तुति का हिंदी में अनुवाद ऊपर है और नीचे यहाँ फुट नोट में नवक स्तोत्र है ये, तो नवक स्तोत्र जो है वो दे दिया गया है फुट नोट में। अब फुट नोट में दे दिया गया है तो फिर ये परिशिष्ट में नहीं है। यहाँ तेरह तेईसवें सर्ग में आनंद रामायण की महिमा, आनंद रामायण के पाठ के फलस्वरूप और सेवक को मंत्री पद की प्राप्ति और फिर उससे संबंधित कथाएं हैं। तीसरा सर्ग है आ, ये है मनोहर कांड का, जहाँ पे आ, पूजा पाठ इत्यादि, व्रत त्योहार, इन सब का बहुत विस्तार से वर्णन है। तो अब जैसे देख सकते हैं तीसरा ही चैप्टर है, इसमें श्री राम की मानस पूजा और बाह्य पूजा का विधान विस्तार से बताया गया है। वामिन वामन आदि अवतारों की तिथियां बताई गई हैं। महर्षि अगस्त्य जी का मुनि सुतीक्षण जी को श्री राम की मानस पूजा की विधि बतलाना, बाह्य पूजा का विस्तृत वर्णन, श्री राम नवायतन पंचायतन आदि का वर्णन, नवविध पुष्पांजलि की रोचक कथा। नवायतन और पंचायतन, जब पंचायतन की बात करते हैं तो जो चित्र हम जैसे देखते हैं जिसमें श्री राम जी हैं, सीता माता हैं, हनुमान जी हैं और लक्ष्मण जी हैं, तो ये पंचायतन हो गए। नवायतन में इन पांचों के अलावा आपको भरत, शत्रुघ्न, अंग, अंग नहीं, राम जी तो हैं ही, पंचायतन में राम जी को नहीं जोड़िए, हाँ वो गलत हो गया, राम जी तो हैं ही, उनके अलावा पांच लोग हैं, सीता जी, लक्ष्मण जी, भरत, शत्रुघ्न और हनुमान जी, ये हो गए राम पंचायतन। और राम नवायतन हुए इन पांचों के अलावा सुग्रीव, विभीषण, अंगद और जामवान। तो ये राम जी, उनके अलावा पांच लोग और उनके अलावा चार लोग, वो दस हो गए श्री राम नवायतन, और छः लोग हो गए यानी कि राम जी के अलावा पांच लोग, वो हो गए श्री राम पंचायतन। तो उन सब का यहाँ पे वर्णन आ रहा है इस अध्याय में। इसमें लिंगतो भद्र, रामतो भद्र, सर्वतो भद्र, राम मुद्रा आदि की महत्ता, जो राम मुद्रा हमने हमने आप सामने देखी, उसको किस प्रकार से बनाया जाता है, उसका स्वरूप कैसा होता है, और इसी के आधार पर फिर वहाँ राम मुद्रा बना के चित्र रूप में दर्शाई गई है। यहाँ फुटनोट में भी लिखा है, यहाँ श्री राम भद्र मंडलों की संरचना तथा उनमें देवताओं आदि की प्रतिष्ठा करके संक्षेप में पूजन का निर्देश किया गया है। जो भक्तजन श्री राम एवं रमा की विशेष पूजा इन मंडलों में करना चाहें उन्हें मूल श्री आनंद रामायण एवं भद्र मार्तंड आदि ग्रंथों तथा श्री राम की विशेष पूजा पद्धतियों आदि को देखकर पूजन आदि का कार्य संपन्न करना चाहिए।
इसी के अंतर्गत श्री रामनवमी व्रत की कथा भी आ रही है। ये मनोहर कांड में ही है, सर्ग छः के अंतर्गत चैप्टर सिक्स में। यहाँ पे थोड़ा सा ग्रंथों के बारे में, उनके पढ़ने के फल के बारे में कि किस ग्रंथ को पढ़ के क्या फल मिलता है, अन्य ग्रंथ को पढ़ के उसके गुना कितना गुना फल मिलता है, उसका है। उसी में पुराणों का भी उल्लेख आ रहा है। अट्ठारह मुख्य पुराण पुराण बताए गए हैं। इसमें नारद पुराण को यहाँ नहीं इंक्लूड किया गया है, उसकी जगह आदित्य पुराण है और उप पुराण में बृहद नारद पुराण आ रहा है और अन्य कई सारे पुराण हैं। तो महापुराण और उपपुराण की नामावली विषय में विभिन्न मत प्राप्त होते हैं, यहाँ नीचे नोट में दे दिया गया है। और विभिन्न रामायणों का भी उल्लेख यहाँ आया है। योग वशिष्ठ, अध्यात्म रामायण, हनुमत रामायण, नारदीय रामायण, लघु रामायण, बृहद रामायण, अगस्त रामायण, सार रामायण, देह रामायण, वृत्त रामायण, ब्रह्म रामायण, भरद्वाज रामायण, शिव रामायण, क्रौंच रामायण, भरत रामायण, जैमिनी रामायण, श्वेतकेतु ऋषिकृत आत्मधर्म रामायण, जटायु रामायण, सूर्य रामायण, पुलस्त रामायण, देवी रामायण, गुह्यक रामायण, मंगल रामायण, परशुराम रामायण, सुतीक्ष्ण रामायण, सुग्रीव रामायण, विभीषण रामायण तथा महान मंगलदायी आनंद रामायण। तो कई सारे इसमें से कुछ रामायण हैं जो आज भी उपलब्ध हैं, कई जो है वो अब उपलब्ध नहीं है। यहाँ से फिर कवचों का जो है एक एक अध्याय में, इसमें जैसे हनुमत कवच, हनुमान जी के बारह नाम, उनके पाठ और श्रवण की महिमा, विविध ध्यान स्वरूप हनुमत मंत्र, हनुमत कवच, कवच का महात्म्य, यहाँ देखिए सारा न्यास, अंगुली न्यास, ध्यान, हृदय आदि अंगन्यास और फिर मंत्र इत्यादि सब कुछ दिया गया है। और इसी प्रकार से आ, सभी कवच दिए गए हैं। और आप आ, कितने सारे कवच पढ़ना चाहते हैं तो किस ऑर्डर में पढ़ना है, आ, सारे नहीं पढ़ सकते हैं आ, तो उससे कम कौन कौन से पढ़ने चाहिए वो किस ऑर्डर में पढ़ना है, वो नहीं पढ़ सकते तो उससे कम कौन कौन से पढ़ने चाहिए वो किस ऑर्डर में पढ़ना है, और कुछ नहीं पढ़ सकते तो श्री राम कवच पढ़ना चाहिए, ऐसा भी जानकारी इसमें दी गई है। यहाँ श्री सीता अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र है और मूल तो नहीं दिया गया है, लेकिन जो अष्टोत्तर शतनाम है यानी कि 108 109 नाम है, उनका हिंदी में अनुवाद यहाँ पर दिया गया है। ये भी मनोहर कांड का ही सर्ग 14 यानी कि चैप्टर 14 में है। राम जी के संकीर्तन मंत्र यहाँ कई सारे दिए गए हैं, पूरा उनकी व्याख्या और उल्लेख किया गया है कि किस प्रकार से उन मंत्र की संरचना हो। पीछे परिशिष्ट में सभी इस तरह के संकीर्तन के मंत्रों का आ, संकलन करके दे दिया गया है, वो अभी हम परिशिष्ट जब देखेंगे तो देख लेंगे। और यहाँ संकीर्तन मंत्रों के बारे में कोई बहुत अच्छी जानकारी दी गई है, इसका कुछ अंश मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ।
श्रेष्ठ मानवों को यह जानना चाहिए कि इन मंत्रों को, संकीर्तन मंत्रों को माला आदि में जप नहीं करना चाहिए, अपितु मधुर स्वर में गान संकीर्तन करना चाहिए। जिन मंत्रों को मंत्रशास्त्र में बताया गया है केवल उन्हीं मंत्रों को जप करने का विधान है, इन संकीर्तन मंत्रों को नहीं। उन मंत्रों का कीर्तन नहीं करना चाहिए। कीर्तन के लिए जहाँ बताए गए मंत्रों का ही विधान, यहाँ बताए गए मंत्रों का ही विधान विधान है। बुद्धिमान कवियों को चाहिए कि इन मंत्रों का आश्रय लेकर विविध भाषाओं में अनेक प्रकार के शुभ प्रबंध काव्यों की रचना करें। मैंने यहाँ जिन जिन मंत्रों को नहीं बताया है, मनुष्यों को चाहिए कि वे उनकी भी युक्तिपूर्वक रचना कर लें। कीर्तनीय मंत्रों की रचना करने में कोई दोष नहीं है। इस कृत्य से भगवान श्रीहरि प्रसन्न ही होते हैं। दंभ अथवा अतिशय भक्ति के द्वारा निष्काम भाव से अथवा सकाम भाव से समन्वित होकर यदि श्री राम नाम का कीर्तन किया जाए तो समस्त पाप राशि जल जाती है। इस प्रकार से बड़ी से बड़ी रुई की राशि अग्नि के निश्, अग्नि निश्चित ही दग्ध कर डालती है। उसी प्रकार कामना से अथवा निष्काम भाव से किया गया श्री राम नाम कीर्तन पाप राशि को अवश्य भस्म कर देता है, इसमें कोई संशय नहीं है। मंत्रों के द्वारा विविध कवित्वपूर्ण प्रबंध काव्यों के द्वारा और विविध प्रकार के चरित्र संबंधित वर्णनों के द्वारा अथवा अपने द्वारा स्वेच्छा से बनाए गए अशुद्ध भी कविताओं तथा स्तोत्रों द्वारा भगवान राम की स्तुति वंदना की जाए तो वे भी अत्यंत प्रसन्न होते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। बिना किसी आधार के भी बनाए गए स्तोत्रों तथा पदों के द्वारा जो श्री राम जी का स्तवन आदि किया जाता है उससे भी श्री राम जी प्रसन्न हो जाते हैं, इसमें संशय नहीं है। यदि कोई मूर्ख है किंतु श्री राम में उसका अत्यंत श्रद्धा प्रेम है तो उस मूर्ख व्यक्ति के द्वारा बनाए गए भाषागत पदों के द्वारा की गई स्तुति से श्री हरि अत्यंत प्रसन्न होते हैं। भगवान श्री राम की प्राप्ति के लिए संसार में लोगों द्वारा जो भी प्रयत्न किया जाता है उससे श्री राम अत्यंत संतुष्ट होते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। यह मनोहर कांड में ही है, पंद्रहवां सर्ग है मनोहर कांड का। ये सार रामायण है। सार रामायण जो है वो आनंद रामायण के अंतर्गत ही आता है, सत्रहवां सर्ग है। यहाँ से सार रामायण प्रारंभ हो रहा है। इसमें भी वही नौ खंड हैं जो इसमें है। पढ़ के तो मुझे ऐसा ही लगा कि एक सौ नौ कुल सर्ग है इसमें, यहाँ भी एक सौ नौ नौ कांड है। उसके अंदर हर सर्ग का एक तरह से कह सकते हैं संक्षेप में बताया गया। हालांकि यहाँ सर्गों का नाम नहीं लिया गया है, जो अनुवाद है या मूल में भी नहीं लिया गया होगा, और इसको सार रामायण बोलते हैं। तो सार कांड, यात्रा कांड, याग कांड, विलास कांड, जन्म कांड, विवाह कांड और राज्य राज्यकांड, मनोहर कांड और फिर उसके पश्चात पूर्ण कांड। अंत के अध्यायों में एक अध्याय है जहाँ की विषय अनुक्रमणिका भी दी गई है आनंद रामायण की। तो ग्रंथ में तो क्लियरली सार रामायण और विषय अनुक्रमणिका को अलग अलग रखा गया है। ये सार ये सार रामायण ही, इसको विषय अनुक्रमणिका नहीं समझे। राज्यकांड के अंतर्गत पूर्वार्ध, उत्तरार्ध, मनोहर कांड और पूर्ण कांड, तो यही सार रामायण है। यहाँ भी शंकर भगवान जो द्वारा श्री राम की स्तुति है, उसका हिंदी में अनुवाद दिया गया है।
अब यहाँ देखिए, यहाँ विषय अनुक्रमणिका आ गई है। आनंद रामायण के नौ कांडों में प्रतिपाद्य विषय, आनंद रामायण के श्रवण एवं पाठ की महिमा और श्री राम नवायतन की पूजा का फल। तो यहाँ पे वो विषय अनुक्रमणिका दे दी गई है। 490 पृष्ठ संख्या पे जो पुस्तक है वो समाप्त हो जा रही है। उसका स्तवन सुधा है, इसमें जानकारी दी गई है। घर घर पढ़ा जाने वाला श्री राम रक्षा स्तोत्र इसी ग्रंथ में आया है। आनंद रामायण के अतिरिक्त किंचित पाठ भेदों के साथ ग्रंथांतरों में भी प्राप्त श्री राम रक्षा स्तोत्र, श्री राम स्वराज एवं मूल रामायण अथवा लघु रामायण का संपूर्ण सानुवाद तथा नामावली सहित श्री राम सहस्त्रनाम स्तोत्र का पृथक रूप से लघु पुस्तक रूप में प्रकाशन उपलब्धि है। इसके साथ ही इस रामायण में प्राप्त राम, सीता, हनुमान, लक्ष्मण, भरत एवं शत्रुघ्न के कवच भी मूल पाठ सहित पूर्व में कल्याण के रामांक रामांक में प्रकाशित हो चुके हैं। अतएव स्थान अभाव के कारण उन्हें ना देकर कुछ विशिष्ट स्तुतियों को ही मूल पाठ प्रेमी पाठकों के लाभार्थ यहाँ दिया जा रहा है। इनका अर्थ इस अंक में यथास्थान आया हुआ है। श्रद्धालु भक्तगण इसका लाभ उठाने का प्रयत्न करें। तो शिव प्रोक्त श्री राम सतनाम स्तोत्र है जो मूल यहाँ दिया गया है परिशिष्ट में। श्री नाम श्री राम नाम अष्टोत्तर शत स्तोत्र, श्री राम नाम वीणा वाद्य कीर्तन मंत्र, जो कीर्तन मंत्र थे उनका सारा सबका एक जगह बत्तीस अभिनव कीर्तन मंत्र दिए गए हैं। श्री सीता स्तुति, श्री विष्णु स्तोत्र, नमस्कार अष्टक, श्री नारद जी द्वारा श्री राम की स्तुति, पक्षियों द्वारा श्री राम जी की स्तुति और श्री हनुमान द्वादश नाम स्तोत्र। फिर ये नम्र निवेदन और क्षमा प्रार्थना है जो हम देख चुके हैं। और उसके पश्चात बहुत ही विस्तृत एक पुस्तक सूची दे दी गई है गीता प्रेस की, जो आप ऑनलाइन मंगवा सकते हैं। तो वेबसाइट की जानकारी है, फ़ोन नंबर की जानकारी है, ईमेल की जानकारी है और गीता प्रेस के बुक स्टोर्स की भी यहाँ पर जानकारी दी गई है। जो गीता प्रेस के अपने बुक स्टोर्स हैं उनकी जानकारी शहर में कहाँ हैं और फ़ोन नंबर इत्यादि सारी जानकारी दी गई है। यहाँ गीता प्रेस में कल्याण का उद्देश्य और उसके नियम और गीता प्रेस के पांच चित्रमय महत्वपूर्ण प्रकाशन, श्री रामचरितमानस, चित्रमय शिव पुराण, चित्रमय श्री दुर्गा सप्तशती, श्रीमद् भगवद गीता, चित्रमय और चित्रमय सुंदरकांड। अंत में श्री शिवकृत श्री राम स्तुति मूल और नीचे हिंदी में अनुवाद दिया गया। तो ये थी कुछ जानकारी इस वर्ष के कल्याण 2024 वर्ष के विशेषांक की संक्षिप्त आनंद रामायण अंक। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।